आज हम जो अपना नया टोपिक स्टार्ट करेंगे उसका टेंथ कलास से कोई लेना देना नहीं है क्योंकि अब तक हमने जितना इलेक्ट्रोस्टेटिक्स पड़ा वो सारा का सारा टेंथ लेवल का एक ब्रोड वर्जिन था एक ज्यादा एक्सेस में पड़ लेते थे उन सारे हैं कि हमें उलेक्ट्रिकल फिल्ड तो पूचा जाएगा वहोगा हो हमने सetr competitions charging के लिए अपलाई कि 법ल का até हमें ये कह दिया जाएगा एक ring के कार्ण electrical field बताओ ये कह दिया जाएगा एक solid sphere के कार्ण electrical field बताओ पर हम तो इतना पहले भी पढ़के आ चुके जितने भी हम formulae apply करते हैं वो सारे के सारे formulae point charge के लिए valid होते हैं कभी भी distributed charge के लिए valid नहीं होते हैं तो सबसे पहले तो हम यह देख लेते हैं कि charge किस किस टाइब से distributed हमें मिल सकता है तो सबसे पहला है हमारा linear चार्ज डिस्ट्रिबियूस यानि एक line की form में मिल सकता है जैसे example की बात करूं मैं कंड़क्टिंग या non-connecting जो भी जैसी भी एक हमें रोड़ मिल जाएगी कि एक एक ऐल लेंथ की रोड़ है उसके उपर हमारा charge distributed है उसकी density दे दी जाएगी तो वह calculation करना है हमें अगर मैं बात रिंग की कुरूं तो रिंग की भी एक circumference होती है ना वो circumference भी तो अगर रिंग को तोड़के इसी दा किया जाए तो एक टाइप की road ही बन जाती है तो रिंग के उपर भी linear charge density होती है तो इस दो टाइप के हमें example मिलेगे linear charge density, linear charge distribution के वो linear charge distribution में हमें दे दिया जाएगा बहुत बार की linear charge density क्या है linear charge density अब तक हम density पढ़ते हैं कि mass upon volume हमारा density होता है तो वो हमारी mass की volumetric density होती थी कि mass per unit volume कितना है तो यहाँ पर हमारी density charge की density ले रहे हैं वो भी एक line की form में ले रहे हैं तो linear charge density को हम lambda से represent करते हैं जैसे उसको हम d से density represent कर देते हैं यहाँ फिर row से कर देते हैं volumetric density को तो linear charge density को हम lambda से represent करते हैं वो lambda का value होता है कि total charge कितना था या फिर total charge को मैं capital के उसे लिखूं divided by उसकी length कितनी थी आपको कह दिया जाएगा कि एक length L और उसके उपर charge क्यों है तो पर unit length के उपर कितना charge हुआ तो total charge divided by total length हमारा unit length का charge जा गया तो वो बात होती है यह Second distribution होता है हमारा aerial distribution यानि सर्फेस चार्ज डिस्टिब्यूशन सर्फेस चार्ज डिस्टिब्यूशन जैसे example की बात कुरूम है तो डिस्क दे दिया जैसे यह बोर्ड हो गया प्लेट दे दी तो इसके उपर charge distributed है तो हम यहाँ पर इसकी भी density निकालेंगे कि इतने एरिया में इतना चार्ज है हमारा तो पर यूनिट एरिया में कितना चार्ज होगा तो इसकी भी एक density होती है कि एरियल चार्ज डेंसिटी जिसको सिगमा से रिपरजेंट किया जाता है वह होता है total charge divided by total area यानि पर यूनिट एरिया के अंदर कितना चार्ज है हमारा यह होता है पर यूनिट लेंद का चार्ज और यह होता है पर यूनिट एरिया के अंदर कितना चार्ज है हमारा थर्ड हो गया हमारा वोल्यूमेट्रिक चार्ज डिस्ट्रिब्यूशन एक्जाम्पल की बात करें कि स्पीर दे दिया कि सुलिड स्पीर है उसके अंदर पूरे में वी चार्ज भरा हुआ है तो उस चार्ज डिस्ट्रिब्यूशन को लिखेंगे हम तो इसमें हम लिखते हैं कि वोल्यूमेट्रिक चार्ज डेंसिटी को रोज से रिपरजेंट किया जाता है और इसका मतलब होता है टोटल चार्ज डिवाइडिड बाई टोटल वोल्यूम तो यह हमारी तीसरी डेंसिटी होगी यानि चार्ज एक पॉइंट उब्जेक्ट पॉइंट पार्टिकल की फोर में नए आकर वह चार्ज हमारा लिखेंग चार्ज डेंसिटी बन सकता है और वोल्यूमेट्रिक चार्ज डेंसिटी बन सकता है तो लिनियर की फोर में लिनियर डेंसिटी होगी एरियल की फोर में एरियल डेंसिटी होगी और यह वोल्यूमेट्रिक डेंसिटी होगी आपको इन तीन बातों को याद रखना है फर्स्ट सेकिंड और थर्ड अब हम बात करेंगे कि हमें किस टाइप के चार्जिज मिलेंगे किस किस टाइप के उब्जेक्ट मिलेंगे उनके कान इलेक्टिकल फिल्ड की वैल्यू कितनी होती है उन डेरिवेशन्स की कि सबसे पहला हम पढ़ेंगे रिंग का केस कि एक रिंग है जिसकी रेडियस ए है इसका सेंट्र ओ है हम यह बताना है कि सेंट्र से आर डिस्टेंस के उपर यह पी पॉइंट ले लिया इस पी पॉइंट के उपर इलेक्टिकल फिल्ड इंटेंसिटी की वैल्यू कितनी होगी इएट पी हमारा कितना होगा और यह दे दिया कि एक ए रेडियस की रिंग है जिसके उपर टोटल चार्ज हमारा कैपिटल क्यों है कि अपना कड़ा इमान लो के कड़ा है जिसके उपर हमने यूनिफर्मली चार्ज डिस्ट्रिब्यूट कर दिया जिसकी टोटल वैल्यू कैपिटल क्यों है उसकड़े के सेंटर से इस पॉइंट के उपर हमें वैल्यू बतानी है कि इसके उपर हमारा इस डारेक्शन में होगा और कितना होगा यह वैल्यू कैल्पिलेट करनी है हमें अब हमारा लास्ट हम जब तक इलेक्टिकल फिल्ड इंटेंसिटी पढ़ते आई हैं लास्ट लेक्चर में जो हमने पढ़ा था वो तो यह थाने कि एक पॉइंट चार्ज के कान इलेक्टिकल इता हैं पॉइंट का चार्ज दिवाइडवाई उसकी इसकिकल तो नहीं एक पॉइंट चार्ज तो नहीं है विल्कुल डिस्टिबूटिट् आज हैं तो इस तौइप की स्टेडी के लिए हम हमेशा एक छोटा सा पॉइंट मानते हैं हम यह बानेंगे कि इस रिंग के उप और एक छोटा साफ हमारा है है हम पर छोटा सा हमने हम्ने हैं पौइंट है छोटा आप मान सकती है कि इसको हम पौइंट ऑब च्वाली दिखाया इसको मतलब होता है बहुत माइन्यूट सी चीज डिफरेंशियल जो स्टडी होती है ने बिल्कुल माइन्यूट चीज अप्रोक्षिमेट इक्वल टु जिरो उसका साइज तो वही अप्रोक्षिमेट इक्वल टु जिरो साइज का मतलब एक छोटा सा उसके कारण इस पेपौइंट के उपार ऐक इलेक्ट कल फील्ड निकालेंगे इलेक्ट कल फील्ड हमारा Israeli यह इंगल मान लिए हमने थेता है यह एंगल तो हर जगे थेता ही होगा क्योंकि एकन्य ड्रूम ऑनलो थी और डी इए वैल्यू किसके बराबर हुई के इंटू वे छोटा सा चार्ज डिवाइड़ बाई एह डिस्टेंस और यह है डिस्टेंस हम माल लेंगे कि जो डिस्टेंस ती यह है यह आर है तो हाइपोटेनियस की वैल्यू क्योंकि यह 90 डिगरी का एंगल है ना तो हाइप थोड़ी complicated study है एक बार मैं फिर आपको समझा रहा हूँ कि एक रिंग दे दी जिसके उपर चार्ज हमारा capital क्यों है पी पॉइंट पे हमें electrical field intensity की value find करनी है तो इस पी पॉइंट के उपर है electrical field intensity total के का डारेक्ट तो लिख नहीं सकते हैं क्योंकि हमारा जो यह formula आता है यह formula ए नहीं है एक particle के लिए valid होता है तो हम सबसे पहले इसका एक छोटा सा point लेगें जिसके उपर चार्ज माल लिया हमने दी के उपर चार्ज माल लिया इस छोटे से point के उपर और उस point के का अने electrical field निकाल लिया यह निकल गया अब हम यह भी पढ़ते आए हैं कि अगर इसके दो component तोड़े हैं तो एक तो होता है base का component एक होता है perpendicular component यह thita angle है तो यह angle भी हमारा ठीटा होगा और ठीटा angle का base वाला component क्या होता है d e cos theta होता है और perpendicular component क्या होता है d e sin theta होता है ठीक है जी यहां तक समझ में आ गई बात अब आपको एक बात और समझनी है वो दूसरी बात ये है कि जो हमने ring के उपर एक छोटा सा part लिया है जिसको हम point object के study मान सकते हैं उस part के just opposite में भी तो एक part होगा न वही deal length का just इसके opposite मैंने एक part ले लिया जिसके उपर भी तो charge dq होगा क्योंकि uniformly distributed है जितना इस length के अंदर charge है उतना इस length में charge होगा dq इसके कारण electrical field इस side था तो इसके कारण भी तो electrical field upward direction में होगा दो जी इसके कारण भी electrical field upward direction में आ गया d e क्योंकि distance भी same है charge भी same है तो electrical field की value भी same होगी d e angle उपर वाली side theta था तो नीचे वाली side भी तो theta ही angle होगा क्योंकि perpendicular और base perpendicular और base दोनों ही same है तो angle भी हमारे same होगी अब क्या करना है आपको ये theta angle है तो ये angle भी तो हमारा theta हुआ ना इसका भी तो एक base का component होगा और इसका भी एक perpendicular component होगा तो इसका base का component मान लिया d e cos theta और perpendicular component मान लिया d e sin theta confusion हो रही है एक बार फिर से समझ सकते हो क्योंकि इस type के study अब तक आपने की नहीं है electrostatics में की पहले हमने उपर का एक छोठा सा part लिया इस part के current प्यम पॉइंट के ऊपर हमने electrical field मान द e जिसके दो component कर दी हमने base का component और perpendicular component फिर हमने निचे का छोठा सा part मान जिसका electrical field d e, इस direction में जिसके दो component कर गी एक base का component और एक perpendicular direction में component अब हमने देखा कि कंपोनेंट इन वाइड डारेक्शन कैंसल्ड कंपोनेंट वाइड डारेक्शन कैंसल्ड वाइज अपोजिट अलिमेंट जैसे सब्सक्रा on the also phone और लिया उसका वाइड डारेक्शन चैंसल्ड वाइड देगा नीचे उनीचे का इक छोटा सब चैंसल्ड का पर लिया क्योंकि आप this should ये उपर नोपर निचे की और एक प्लस आई में नीचे का पॉनेटular पार्ट यह जिसके दो component एक i की direction में एक j की direction में अब देखा कि इसका opposite component y direction को तो cancel कर देता है और x direction में हमेशा add होता रहता है same to same अगर मैं यहाँ पर component एक element लोगा छोटा था तो इसकी opposite direction में यहाँ पर भी element होगा तो इसका भी y direction का component यह cancel कर देगा जैसे जैसे मैं यहाँ पहुंचूँगा इसका opposite direction यहाँ पहुंचूँगा तो इसके हर opposite element y direction को cancel करता रहेगा और x direction को add up करता रहेगा तो यानि component of x direction add up यानि हमेशा जुड़ते रहेंगे तो हमारा net electrical field क्या आजिएगा electrical field in x direction आजिएगा क्योंकि y direction के अंदर तो electrical field हमेशा ही cancel होगा शिर्फ ओ शिर्फ x direction का electrical field बचेगा और x direction का electrical field हम जानते हैं कितना है d e cos theta है d e cos theta है तो अगर छोटे से element के कारण हमारा e net होगा भै x direction का component होगा net x direction के components तो इसको अगर proper language में मैं define करना चाहूं perfect एक mathematical language में तो e net क्या होगा सारे के सारे x direction के components का sum होगा या फिर यह कहना चाहें कि एक directional property है तो मैं यह कह दूँगा कि जो हमारा e direction का एक छोटा सा component आया है उसका integration ही हमारा e net होगा क्योंकि e net x direction में रहेगा इसके कारण e net जो x direction का था d e x हो गया यह हमारा d e x मान लिया d e x का integration कर देंगे तो total हमारे पास study हो जाएगी तो उस type से हम लेके चल रहे हैं तो d e x हमारा कितना है integration तो हमें करना है d e x है हमारा d e cos theta यह हमारा e net आएगा e net की value आजएगी d e की value कितनी है हमारी k d q divided by a square plus r square into cos theta की value कितनी होगी इस triangle के अंदर cos theta का मतलब base by hypotenious base हमारा है r और divided by hypotenious root of a square plus r square k r और यह नीचे का denominator जो जितना भी है पुरा उपुरा system हमारा constant है तो k r divided by a square plus r square की power 3 by 2 1 और half 1.5 power आजएगी और integration बच जएगा d ko का और d ko का integration क्या है यानि सारे के सारे टुकडे जोड़ दें तो total charge हमारा कितना हो जएगा जितना इस पुरी रिंग पे चार्ज था तो total रिंग पे हमारा charge कितना था capital क्यों था तो इसका हमारा answer आजएगा k r divided by a square plus r square की power 3 by 2 into हमारा answer आजएगा capital q तो यह एक रिंग के का इलेक्ट्रिकल फिल्ड होता है फर्स्ट डेरिवेशन आपके लिए इस ट्वैल्थ क्लास के अंदर integration की फॉर्म में तो एक बार फिर से फास्ट ली समझ लो कि हमने एक रिंग लिए जिसके ऊपर total charge क्यों था उसका एक छोटा सा element माल लिया क्योंकि जितने भी फॉर्मूले में लगाते हैं वह एक point object के कारण ही होतते हैं तो यह है एक point object हो जाएगा point object के कारण डिया गया इसके दो component की एक x direction का component एक y direction का component फिर हमने यह देखा कि हर एक element का एक opposite element भी होता है इस opposite element के कारण electrical field इस direction में था तो इस direction के electrical field की value अगर मैं यहां जाऊंगा तो x direction का component अगर यहां जाऊंगा तो y direction का component फिर लास्ट में conclusion यह आया कि y वाला component तो हमेशा opposite element के कान cancel हो रहा है जिसका जिस जैसे इस element का y component इस element ने cancel कर दिया वैसे हर एक का opposite element y direction का component cancel करता रहेगा तो y की तो study खतम होगी तो हमारे पास शिरफ ओशिरफ x direction का component बचा तो यानि हमारा e net क्या होगा total x direction का electrical field intensity दी इ क्या है एक थोटे से part के कान x direction की electrical field intensity उसका integration कर देंगे तो क्या होगा total ring की electrical field intensity in x direction और x direction की total electrical field intensity की value हमारा इनेट है फिर हमने इनेट की delta x की value रखी डी इकोस थीटा होती है दी इकोस थीटा होती है दी की value रखी फिर डी के ओका integration कैप्टल के वा आया और हमारे पास एक यह final result आया यह है बोर्ड के लिए एक important derivation है तो बोर्ड एक्जामिनेशन में जब भी derivation आती है तो final result लिखने के बाद हम इसके कुछ important point भी लिखते हैं note बनाकर important point first point है हमारा कि अगर एक ही value या फिर जो हमने r distance ली थी r distance की value बहुत छोटी होती एक ही compare में radius के compare में हमारे r distance की value बहुत ज़्यादा कम होती तो क्या होता यानि r बहुत छोटा है एक के compare में तो r square तो और भी ज़्यादा छोटा होगा तो यानि r square को मैं neglect कर सकता हूं शिरफ a square बचेगा तो हमारा electrical field कितना रहे जाएगा इनेट हमारा के r q divided by a की power 3 रहे जाएगा तो यह हमारा एक first result आ गया दूसरा अगर r की value बहुत ज़्यादा बड़ी होती है के compare में तो आप अगर ध्यान से देखो यह result किसके लिए एक point object के लिए ना यानि हम रिंग से आर मतलब बहुत ज़्यादा दूरी पर जाकर देखें तो रिंग हमें एक छोटा सा element ही दिखाई देगी एक point object ही दिखाई देगी जिसके गान इलेक्टिकल फिल्ड इतना होता है तीसरा add center center के उपर इलेक्टिकल फिल्ड कितना होगा center का मतलब r की value 0 अगर r की value 0 put करो तो निए हम ने इसका 0 हो जाएगा तो इकी value कितनी हो जाएगी 0 हो जाएगी इनएट की value यानि रिंग के center के उपर electrical field intensity की value जीड होती है तो ये तीन इसके साथ हमें points को add करना है हमारी electric field की value आई kq x divided by radius square प्लस x square की power 3 by 2 कि axis के उपर ring के कार्ण इतना electric field होता है अब हम calculate कर रहे हैं कि किस point के उपर electric field की value जादा होगी max to max किस point पे होगी यानि एक ये ring थी जिसकी radius capital R मान ली हमने जैसे derivation में तो A मान ली थी यहाँ पर capital R radius मान ली और x distance के उपर हम electrical field की value calculate करते हैं तो यह दूरी कौन सी होनी चाहिए यानि यह p point कहां पर होना चाहिए जिसके लिए E की value maximum होगी तो इतना हम पढ़ी चुके हैं कि जब भी हम किसी भी एक value का maximum निकालते हैं की है या minimum की है तो उसी type से हम इसका भी differentiation करेंगे x के respect में करेंगे क्योंकि हमें x की value find करनी है E max के लिए यही variable quantity है हमारे लिए तो इसका differentiation de by dx क्या होगा के क्यों तो constant बाहर ही आ गया differentiation बच गया x divided by radius का square plus x square की power 3 by 2 बच गई अब यह u by v की form है न differentiation कर रहे हैं हम u by v का तो u by v का differentiation होता है क्यों तो common है यह v का square r square plus x square की power 3 square करेंगे तो by 2 वाली power cancel हो जाएगी v as it is r square plus x square की power 3 by 2 as it is x का differentiation into 1 minus x as it is v का differentiation power कितनी है 3 by 2 है तो 3 by 2 आ गया गी into क्या बचा power कितनी बची r square plus x square की power 1 by 2 बची अब अंदरवाले part का differentiation r तो constant है radius है इसका differentiation 0 x square का differentiation 2 x अब ये complete differentiation हुआ है r square plus x square की power 3 by 2 का 2 से ये 2 cancel और ये d e by d x की value आईगे हमारा next step क्या होता था इस differentiation को हम 0 के बराबर पुट कर रहे हैं तो मैं यहीं पर 0 लगा रहा हूँ अब आप खुच सोचो kq की value 0 नहीं हो सकती r square plus x के रिए positive term में आएगी कभी ये है infinite नहीं आ सकता कि something upon infinite हमारा 0 हो जै तो 0 के कौन सी quantity होगी ये सिरफ इतना numerator 0 बनेगा क्योंकि ये 2 quantity 0 होई नहीं सकती तो r square plus x square की power 3 by 2 minus x into x x square बहर निका लेंगे तो 3 x square r square plus x square की power 1 by 2 is equal to 0 इसमें से अगर r square plus x square की power half अगर कोमन निकाला जाए तो r square plus x square बच गया यहां पर क्योंकि 1.5 power है न 1.5 power है आदी बाहर आगी तो 1 बच गई ये पुरी पुरी common हमने ले ली तो minus का 3 x square बच गई is equal to 0 अब ये ट्रम भी तो 0 नहीं हो सकती न ये into b 0 है इसका मतलब या a 0 है या b 0 है या दो 0 है अब ये तो 0 हो नहीं सकती तो जाइज सी बात है भी हमारा 0 होगा तो इसका मतलब ये हुआ r square minus का 2 x square 0 होगा तो x square की value आगी r square by 2 x की value आजेगी plus minus r by root 2 अब हमारे पास ये दो value आईगे एक positive और एक negative value अब हमारा दूसरा काम क्या है हम इसका दूसरा differentiation करेंगे second differentiation में put करके देखेंगे की कौन सी value हमारे negative बन रही है कौन सी positive बन रही है तो आप check करके खुद देख लेना r by root 2 x is equal to plus r by root 2 के लिए double derivative negative आएगा तो negative का मतलब ये है value हमारी maxima के लिए होगी और minus वाली minima के लिए होगी तो e max at the rate x is equal to plus का r by root 2 होता है यानि maximum value e की r by root 2 पे होती है उससे पहले कम होती है उसके बाद भी कम होती है और x की value अगर infinite कर दें तो नीचे का नीचे इसकी अगर की जाए तो पावर ये approximate 3 के उपर depend कर रहा है न denominator से denominator के उपर ज़ादा depend करेगा इससे जाने के बाद तो इसका graph भी book में दिया हुआ है कि electric field center के उपर तो 0 ही रहता है 0 से x is equal to r by root 2 r by root 2 यहां तक तो बढ़ती है value यहां पर maximum हो जाएगी और फिर value घटनी start हो जाएगी और घटी घटी infinite के उप तरफ जाकर 0 मानते हैं same to same यह graph भी side किया जाए तो minus r by root 2 के उपर क्या होगा minimum होगा तो यह graph सबसे नीचे आएगा फिर घटना start हो जाएगा तो इस type का हमें graph भी मिलता है यह e max है और यह negative max का मतलब e minimum मान सकते हो value तो यह हमारा इसका एक graph बनता है अपर जाएगा यह जाएगा एक तो यह हम डाएगा